बॉलीवुट के ऐसे कई सितारे हैं जो उम्र बढ़ने के बावजूद भी अपनी फिटनेस और पहले की ही तरह दिखने वाले लोग के कारण चर्चा में रहते हैं। तो चलिए थोड़ा बहुत आज जान लेते हैं सिमी ग्रेवाल के बारे में। इसकी शुरुआत करते हैं उनके शुरुआती जीवन से। अम्रता भी पड़ती थी। सिमी का पूरा बच्पन इंग्लेंड में ही पीता लेकिन जवानी के दिनों में वो भारत चली आएं। दरसल इस दोरान उनका पूरा परिवार भारत लोटाया था। इंग्लेंड में रहने के कारण इंग्लिश लैंग्वेज पर कमाल की कमांड हो गई थी। यही कारण रहा कि उन्हें फिल्म टार्जन गोस टू इंडिया ओफर की गई। हैरानी की बात ये है कि इस वक्त सिमी की उम्र महस 15 साल की थी। पॉलिवुड में सिमी ग्रेवाल ने अपनी डेब्यू 1962 में फिरोज खान के साथ की थी। सिमी की एक बड़ी उपलब्धी ये भी है कि उन्होंने बड़े निर्देशक जैसे राज कपूर, सत्य जीत रे, म्ननाल सेन और राज खोसला के साथ भी काम किया है। वैसे तो सिमी ने कई सारी फिल्मों में काम किया है लेकिन उनके करियर की सबसे ज़ादा लोगप्रिय फिल्म मेरा नाम जोकर और सिदार्थ रही है। यशोपडा रिष्टे में सिमी ग्रेवाल के ब्रदर इनलॉ लगते हैं। सिमी ने 1970 के मद्ध में यशोपडा की फिल्म कभी-कभी और 2003 में आई फिल्म चलते-चलते में भी काम किया है। फिल्म कर्ज में किये गए नेगिटिव रोल के कारण सिमी ग्रेवाल ने काफी सुर्ख्या बटोरी थी। इस फिल्म के बाद वो लोगों की नजर में भी आ गई थी। 1980 की शुरुआती दौर में सिमी को ऐसा लगा कि उन्हें कुछ अलग और नया करना चाहिए। इसके बाद उन्होंने अपने करियर की शुरुआत लेखन और निर्देशन के शेतर में भी की। इस तौरान उन्होंने अपनी एक प्रोड़क्शन हाउस की भी शुरुआत की। जिसका नाम रखा गया सिगा आर्ट इंटरनेशनल। इस production house के तहट उन्होंने तूरदर्शन के लिए एक TV सीरीज Its Woman World का निर्देशन, निर्मान और लेखन का भी काम किया इसके अलावा उन्होंने UK के चैनल 4 के लिए भी काम किया इस चैनल के लिए उन्होंने एक documentary बनाई जिसका नाम था Living Legend राजकपूर इस documentary के लिए उन्होंने पूर्फ प्रधानमंत्री राजीव गांधी का भी interview लिया था इसके अलावा सिमी ग्रेवाल ने एक हिंदी feature film रुकसत का लेखन और निर्देशन भी किया इसके साथ ही एक television commercial का भी निर्मान किया बड़े परदे पर काम करने के बाद सिमी ग्रेवाल ने television पर वापसी की और Star Plus के talk show India's Most Desirable में बतौर host काम किया इसके साथ BBC की docudrama महराजास के लिए भी काम किया बात 1973 के आसपास की है जब फिल्म टाक बंगला की shooting चल रही थी इस film के नर्देशक थे गिरीश रंजन और इस film में बतौर अभिनीत्री सिमी करेवाल को साइन किया गया था फिल्म में सिमी के साथ बतौर अभिनीता नितिन सेथी ने भी काम किया था इस film की shooting के दौरान film के डिरेक्टर सिमी से काफी परेशान हो गए थे तरसल शूटिंग के दौरान सिमी सेट पर काफी देड से पहुँचा करती थी इतना ही नहीं सेट पर पहुँचने के बाद वो घंटों तक मेकप रूम में ही बैट कर मेकप करती रहती थी फिल्म से जुड़े हुए कुछ लोग बताते हैं कि वो खाना खाने के बाद मेकप रूम में ही सोजाया करती थी इसका असर फिल्म के बचट पर बड़ा सिमी के इन आदतों से परिशान होकर निर्देशक गिरीश रंजन ने ठान लिया था कि अब वो कभी भी सिमी ग्रेवाल के साथ काम नहीं करेंगे उनकी पर्सनल जिंदिगी की तरफ रुख किया जाए तो पता चलता है कि उनका विवाहित जीवन उथल पुथल भरा रहा जामनगर के महाराजा और मनसूर अली खान के साथ उनके अफैर के खूब चर्चे हुए थे पर रवी मोहन के साथ उनकी शादी हो जाने के बाद कुछी सालों में तलाग भी हो गया था पर इंडस्ट्री में सिमी आज भी अपनी खूब सूर्थी और फिल्मों में तिये महत्वपून योगदान के लिए चानी चाती है